बच्चों, कैसे हैं आप? आज हम आपकी पुस्तक का पाठ पंद्रह देखेंगे, पढ़ेंगे और समझेंगे, जिसमें आपके राष्ट्रपिता का वर्णन है, उनकी जीवन शैली का वर्णन है। आप सोच रहे होंगे आपके राष्ट्रपिता भला वो कौन है? तो देखिए, आइए जानते हैं हमारे हम सब के राष्ट्रपिता के बारे में, जो कि महात्मा गांधी हैं। महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को गुजरात राज्य के काठियावाड़ जिला अंतर्गत पोरबंदर में हुआ था। इनकी माता पुतलीबाई थीं और पिता श्री करमचंद गांधी थे। इनके बचपन का नाम मोहनदास था। इनके पिता श्री इनके पिता श्री राजकोट रियासत के दीवान थे और राजकोट में रहकर गांधी जी ने हाई स्कूल की परीक्षा उत्तीर्ण की। इसके बाद वे उच्च शिक्षा हेतु और बैरिस्टर बनने हेतु इंग्लैंड गए। वहाँ से बैरिस्टर बनने के बाद उन्होंने दक्षिण अफ्रीका में वहाँ से वकालत करने के बाद वो भारत लौट आए। सन अठारह सौ तिरानवे में एक साल के लिए वका सन अठारह सौ तिरानवे में वे वकालत करने के लिए दक्षिण अफ्रीका गए। वहाँ उन्होंने कई प्रकार के भेदभाव का सामना किया। उन्होंने करीब साउथ अफ्रीका में 20 साल तक अन्याय के खिलाफ लड़ाई लड़ी। सन 1915 में गांधी भारत लौटे। फिर उन्होंने कई आंदोलन जैसे चंपारण सत्याग्रह, खेड़ा सत्याग्रह, चोरा चोरी, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन जैसे कई महत्वपूर्ण आंदोलन किए। इस दौरान गांधी जी की जीवन शैली कैसी रही, तो चलिए इसी का वर्णन आपके पाठ में दिया गया है। तो देखिए, पढ़ते हैं ये पाठ जो है नौकर, जिसका शीर्षक है नौकर। अब इस पाठ का शीर्षक भला नौकर क्यों रखा गया, इसे पढ़ने के लिए आइए, इसे समझने के लिए आइए पढ़ते हैं ये पाठ। पाठ पंद्रह, नौकर। आश्रम में गांधी कई ऐसे काम भी करते थे जिन्हें आमतौर पर नौकर चाकर करते हैं। जिस जमाने में वे बैरिस्ट्री से हजारों रुपया कमाते थे, उस समय भी वे प्रतिदिन सुबह हाथ से चक्की पर आटा पीसा करते थे। चक्की चलाने में कस्तूरबा और उनके लड़के भी हाथ बटाते थे।
इस प्रकार घर में रोटी बनाने के लिए महीन या मोटा आटा वे खुद पीस लेते थे। साबरमती आश्रम में भी गांधी ने पिसाई का काम जारी रखा। वह चक्की को ठीक करने में कभी कभी घंटों मेहनत करते थे। कई बार जब चक्की खराब हो जाती थी, उसे ठीक भी वे खुद ही करते थे। एक बार एक कार्यकर्ता ने कहा कि आश्रम में आटा कम पड़ गया है। आटा पिसवाने में हाथ बटाने के लिए गांधी फ़ौरन उठकर खड़े हो गए। गेहूँ पीसने से पहले उसे बीन कर साफ़ करने पर वह ज़ोर देते थे कि गेहूँ पहले साफ़ कीजिए और फिर उसे साफ़ करके फिर पीसिए। कौपीनधारी इस महान व्यक्ति को अनाज बीनते देखकर उनसे मिलने वाले लोग हैरत में पड़ जाते थे कि इतना बड़ा आदमी, बैरिस्ट्री का आदमी और दक्षिण अफ्रीका विदेश घूमकर लौटा आदमी यहाँ पर चक्की पीस रहा है भारत में। बाहरी लोगों के सामने शारीरिक मेहनत का काम करते गांधी को शर्म नहीं लगती थी। एक बार उनके पास कॉलेज के कोई छात्र मिलने आए। उनको अंग्रेज़ी भाषा के ज्ञान का बड़ा गर्व था। गांधी से बातचीत के अंत में वे बोले, बापू, यदि मैं आपकी कोई सेवा कर सकूँ तो मुझे कृपया अवश्य बताएँ। उन्हें आशा थी कि बापू उन्हें कुछ लिखने पढ़ने का काम देंगे। गांधी ने उनके मन की बात ताड़ ली और बोले, ताड़ ली अर्थात समझ ली, पढ़ ली और बोले, अगर आपके पास समय हो तो इस थाली के गेहूँ बीन डालिए। गेहूँ बीन डालिए यानी गेहूँ साफ़ कर दीजिए। आगंतुक बड़ी मुश्किल में पड़ गए, लेकिन अब तो कोई चारा नहीं था। एक घंटे तक गेहूँ बीनने के बाद वह थक गए और गांधी से विदा मांगकर चले गए। आगंतुक अर्थात गेस्ट जो उनसे मिलने आए थे। तो उन्हें भी एक घंटे तक उन्होंने भी गेहूँ बीना और जब वो थक गए तो चुपचाप गांधी जी से विदा मांगकर आश्रम से चले गए। यह इन्होंने क्यों ऐसा किया गांधी जी ने? ताकि जो उनके मन में अहंकार था, कॉलेज के बच्चों के मन में, वो अहंकार को हटाकर उनसे गेहूँ बीनने का काम करवा सके। वो शायद यह दिखाना चाहते थे कि कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता और हमें अपने सारे काम स्वयं ही करने चाहिए। भले ही हम कितनी शिक्षा प्राप्त कर ले, कितने भी बड़े बन जाए, किंतु अपना व्यक्तिगत काम और किसी भी काम को करने में हमें शर्म नहीं करनी चाहिए। कुछ वर्षों तक गांधी ने आश्रम के भंडार का काम संभालने में मदद दी। सवेरे की प्रार्थना के बाद वे रसोई घर में जाकर सब्ज़ियाँ छीलते थे। रसोई घर या भंडारे में अगर वे कहीं गंदगी या मकड़ी का जाला देख पाते थे तो अपने साथियों को आड़े आड़े हाथों लेते। आड़े हाथों लेना यानी अपने साथियों को डांटते थे भी कि यहाँ पर इतनी गंदगी है और तुम लोग क्या कर रहे हो।
वह रसोई घर में सुबह जाकर खुद सब्ज़ियाँ छीलते थे, साफ़ सफ़ाई भी कर लेते थे और जहाँ पर उन्हें गंदगी या मकड़ी का जाला दिखता तो अपने साथियों को भी डांट लगाते थे। उन्हें सब्ज़ी, फल और अनाज के पौष्टिक गुणों का खूब ज्ञान था। एक बार एक आश्रमवासी ने बिना धोए आलू काट दिए। गांधी ने उसे समझाया कि आलू और नींबू को बिना धोए नहीं काटना चाहिए। एक बार एक आश्रमवासी को कुछ ऐसे केले दिए गए जिनके छिलकों पर काले चकते पड़ गए थे। उसने बहुत बुरा माना। तब गांधी ने उसे समझाया कि ये जल्दी पच जाते हैं और तुम्हें खासतौर पर इसलिए दिए गए हैं कि तुम्हारा हाजमा कमज़ोर है। गांधी आश्रमवासियों को अक्सर स्वयं ही भोजन परोसते थे। इस कारण वे बेचारे बेस्वाद उबली हुई चीज़ों के विरुद्ध कुछ कह भी नहीं पाते थे। दक्षिण अफ्रीका की एक जेल में वे सैकड़ों कैदियों को दिन में दो बार भोजन परोसने का कार्य भी कर चुके थे। तो देखिए, जब वो दक्षिण अफ्रीका में बैरिस्ट्री करने गए थे, वहाँ भी उन्होंने दिन में दो बार वहाँ के कैदियों को, एक जेल में सैकड़ों कैदियों को भोजन परोसने का कार्य भी किया था। देखिए, बैरिस्टर होके वो कैदियों को भोजन परोसने का काम भी करते थे, यानी उन्हें सबको खिलाना बड़ा अच्छा लगता था और उन्हें दूसरों की सेवा करने में भी मज़ा आता था और वह किसी भी काम को छोटा नहीं समझते थे। अब देखिए, आगे पढ़ते हैं। आश्रम का एक नियम यह था कि सब लोग अपने बर्तन खुद साफ़ करें। रसोई के बर्तन बारी बारी से कुछ लोग दल बांधकर धोते थे। दल बांधना यानी ग्रुप बना लिया जाता था, समूह बना लिया जाता था और उनसे बर्तन और फिर मिलकर बारी बारी से उस दल से बर्तन धुलवाए जाते थे। एक दिन गांधी ने बड़े बड़े पतीलों को खुद साफ़ करने का काम अपने ऊपर लिया। इन पतीलों की पेंदी में खूब कालिख लगी थी। राख भरे हाथों से वह एक पतीले को खूब ज़ोर ज़ोर से रगड़ने में लगे हुए थे कि तभी कस्तूरबा वहाँ आ गई। उन्होंने पतीले को पकड़ लिया और बोली, यह काम आपका नहीं है, इसे करने को और बहुत से लोग हैं। गांधी को लगा कि उनकी बात मान लेने में ही बुद्धिमानी है और वे चुपचाप कस्तूरबा को उन बर्तनों की सफ़ाई सौंप कर चले गए। और बर्तन एकदम चमकते ना हो, तब तक गांधी को संतोष नहीं होता था। एक बार जेल में उनको जो मददगार दिया गया था, उसके काम से संतुष्ट होकर उन्होंने बताया था कि वे खुद कैसे लोहे के बर्तनों को भी मांझ कर चांदी सा चमका सकते थे। तो देखिए, वे बर्तन धोने में बड़े कुशल थे उनको। जब तक सफ़ाई साफ़ सुथरे बर्तन चमकते ना हो चांदी से, उनको मज़ा नहीं आता था, उनको संतुष्टि नहीं होती थी जब तक वे बर्तनों को चांदी सा चमका नहीं देते थे।
जब आश्रम का निर्माण हो रहा था, उस समय वहाँ आने वाले कुछ मेहमानों को तंबुओं में सोना पड़ता था। एक नवागत को पता नहीं था कि अपना बिस्तर कहाँ रखना है। लौटते समय उसने देखा कि गांधी खुद उसका बिस्तर कंधे पर उठाए रखने चले जा रहे हैं। तो देखिए, एक बार मेहमान आए तो वहाँ पर कुछ मेहमानों को तंबुओं में सोना पड़ता था क्योंकि उस समय आश्रम का निर्माण हो रहा था। और एक जब नव, नवागत यानी नए नए आए हुए मेहमान को जब पता नहीं था कि उसे अपना बिस्तर कहाँ रखना है तो उसने उसने बिस्तर को लपेट कर रख दिया और यह पता लगाने गया कि उसे बिस्तर कहाँ रखना है। और जब वो वापस लौट कर आया तो उसने देखा गांधी जी उसके बिस्तर को खुद उठाए लिए चले जा रहे हैं। आश्रम के लिए बाहर बने कुएँ से पानी खींचने का काम भी वे रोज करते थे। एक दिन गांधी कुछ अस्वस्थ थे और चक्की पर आटा पीसने के काम में हिस्सा बटा चुके थे। उनके एक साथी ने उन्हें थकावट से बचने के लिए अन्य आश्रमवासियों की सहायता से सभी छोटे बड़े बर्तनों में पानी भर डाला। गांधी को यह बात पसंद नहीं आई। मन में कुछ ठेस भी लगी। उन्होंने बच्चों के नहाने का एक टब उठा लिया और कुएँ से उसमें पानी भरकर टब को सिर पर उठाकर आश्रम ले आए। बेचारे कार्यकर्ता को बहुत पछतावा हुआ। शरीर से जब तक बिल्कुल लाचारी न हो, तब तक गांधी को यह बात बिल्कुल पसंद नहीं थी कि महात्मा या बूढ़े होने के कारण उनके अप, उनको अपने हिस्से का दैनिक शारीरिक श्रम न करना पड़े। उनमें हर प्रकार का काम करने की अद्भुत क्षमता और शक्ति थी। वह थकान का नाम भी नहीं जानते थे। दक्षिण अफ्रीका में बोअर युद्ध के दौरान उन्होंने घायलों को स्ट्रेचर पर लाद कर एक एक दिन में 25-25 मील तक ढोया था। वह मीलों पैदल चल सकते थे। दक्षिण अफ्रीका में जब वे टॉलस्टॉय बाड़ी में रहते थे, तब पास के शहर में कोई काम होने पर दिन में अक्सर बयालीस मील तक पैदल चलते थे। इसके लिए वे घर में बना कुछ नाश्ता साथ लेकर सुबह दो बजे ही निकल पड़ते थे। शहर में खरीदारी करते और शाम होते होते वापस फार्म पर लौट आते थे। उनके अन्य साथी भी उनके इस उदाहरण का खुशी खुशी अनुकरण करते थे। एक बार किसी तालाब की भराई का काम चल रहा था, जिसमें गांधी के साथी लगे हुए थे। एक सुबह काम खत्म करके वे लोग फावड़े, कुदाल और टोकरियाँ लिए जब वापस लौटे तो देखते हैं कि गांधी ने उनके लिए तश्तरियों में नाश्ते के लिए फल आदि तैयार करके रखे थे।
एक साथी ने पूछा, आपने हम लोगों के लिए यह सब कष्ट क्यों किया? क्या यह उचित है कि हम आपसे सेवा कराएँ? गांधी ने मुस्कुराकर उत्तर दिया, क्यों नहीं? मैं जानता था कि तुम लोग थके मांदे लौटोगे। तुम्हारा नाश्ता तैयार करने के लिए मेरे पास खाली समय था। दक्षिण अफ्रीका में रहने वाले भारतीयों के जाने माने नेता के रूप में गांधी भारतीय प्रवासियों की मांगों को ब्रिटिश सरकार के सामने रखने के लिए एक बार लंदन गए। वहाँ उन्हें भारतीय छात्रों ने एक शाकाहारी भोज में निमंत्रित किया। छात्रों ने इस अवसर के लिए स्वयं ही शाकाहारी भोजन तैयार करने का निश्चय किया था। तीसरे पहर दो बजे एक दुबला पतला छरहरा आदमी आकर उनमें शामिल हो गया और तश्तरियाँ धोने, सब्ज़ी साफ़ करने और अन्य छुटपुट काम करने में उनकी मदद करने लगा। बाद में छात्रों का नेता वहाँ आया तो क्या देखता है कि वह दुबला पतला आदमी और कोई नहीं, उस शाम को भोज में निमंत्रित उनके सम्मानित अतिथि अतिथि गांधी थे। गांधी दूसरों से काम लेने में बहुत सख्त थे, लेकिन अपने लिए दूसरों से काम कराना उन्हें नापसंद था। एक बार एक राजनीतिक सम्मेलन से गांधी जब अपने डेरे पर लौटे तो रात हो गई थी। सोने से पहले वे अपने कमरे का फर्श बुहार रहे थे। उस समय रात के दस बजे थे। एक कार्यकर्ता ने दौड़कर गांधी के हाथ से बुहारी ले ली। जब गांधी गाँव का दौरा कर रहे होते, उस समय रात को यदि लिखते समय लालटेन का तेल खत्म हो जाता तो वे चंद्रमा की रोशनी में ही पत्र पूरा कर लेना ज़्यादा पसंद करते थे, लेकिन सोते हुए अपने किसी थके हुए साथी को नहीं जगाते थे। नोआखाली पद यात्रा के समय गांधी ने अपने शिविर में केवल दो आदमियों को ही रहने की अनुमति दी। इन दोनों को यह नहीं मालूम था कि खाकरा कैसे बनाया जाता है। इस पर गांधी स्वयं रसोई में जा बैठे और निपुण रसोई की तरह उन्होंने खाकरा बनाने की विधि बताई। उस समय गांधी की अवस्था अठहत्तर वर्ष की थी। गांधी को बच्चों से बहुत प्रेम था। अपने बच्चों के जन्म के दो माह बाद उन्होंने कभी किसी दाई को बच्चे की देखभाल के लिए नहीं रखा। वे मानते थे कि बच्चे के विकास के लिए माँ बाप का प्यार और उनकी देखभाल अनिवार्य है। वे माँ की तरह बच्चों की देखभाल कर सकते थे, खिला पिला और बहला सकते थे। एक बार दक्षिण अफ्रीका में जेल से छूटने के बाद घर लौटने पर उन्होंने देखा कि उनके मित्र की पत्नी श्रीमती पोलक बहुत ही दुबली और कमज़ोर हो गई है। उनका बच्चा उनका दूध पीना छोड़ता नहीं था और वह उसका दूध छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। बच्चा उन्हें चैन नहीं लेने देता था और रो रो कर उन्हें जगाए रखता था। गांधी जिस दिन लौटे, गांधी जिस दिन लौटे उसी रात से उन्होंने बच्चे की देखभाल का काम अपने हाथों में ले लिया। सारे दिन बड़ी मेहनत करने, सभाओं में भाषण देने के बाद चार मील पैदल चलकर गांधी कभी कभी रात को एक बजे घर पहुँचते थे और बच्चे को श्रीमती पोलक के बिस्तर पर से उठाकर अपने बिस्तर पर लिटा लेते थे। वह चारपाई के पास एक बर्तन में पानी भरकर रख लेते ताकि यदि बच्चे को प्यास लगे तो उसे पिला दे, लेकिन इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी। यह प्यास लगे तो उसे पिला दे, लेकिन इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी। बच्चा कभी नहीं रोता और उनकी चारपाई पर रात में आराम से सोता रहता था। एक पखवाड़े तक माँ से अलग सुलाने के बाद बच्चे ने माँ का दूध छोड़ दिया। गांधी अपने से बड़ों का बड़ा आदर करते थे। दक्षिण अफ्रीका में गोखले गांधी के साथ ठहरे हुए थे। उस समय गांधी ने उनके दुपट्टे पर स्त्री की। वह उनका बिस्तर ठीक करते थे, उनको भोजन परोसते थे और उनके पैर दबाने को भी तैयार रहते थे। गोखले बहुत मना करते थे, लेकिन गांधी नहीं मानते थे। महात्मा कहलाने से बहुत पहले एक बार दक्षिण अफ्रीका से भारत आने पर गांधी कांग्रेस के अधिवेशन में गए। वहाँ उन्होंने गंदे पाखाने साफ़ किए और बाद में उन्होंने एक बड़े कांग्रेसी नेता से पूछा, मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ? नेता ने कहा, मेरे पास बहुत से पत्र इकट्ठे हो गए हैं जिनका जवाब देना है। मेरे पास कोई कारकुन नहीं है जिसे यह काम दूँ। क्या तुम यह काम करने को तैयार हो? गांधी ने कहा, ज़रूर, मैं ऐसा कोई भी काम करने को तैयार हूँ जो मेरी सामर्थ्य से बाहर ना हो। यह काम उन्होंने थोड़े ही समय में समाप्त कर डाला और उसके बा, इसके बाद उन्होंने उन नेता की कमीज के बटन आदि लगाने और उनकी अन्य सेवा का काम खुशी से किया। जब कभी आश्रम में किसी सहायक को रखने की आवश्यकता होती थी तब गांधी किसी हरिजन को रखने का आग्रह करते थे। उनको उनका कहना था, नौकरों को हमें वेतन भोगी मजदूर नहीं, अपने भाई के समान मानना चाहिए। इसमें कुछ कठिनाई हो सकती है, कुछ चोरियाँ भी हो सकती हैं।
फिर भी हमारी कोशिश सर्वथा निष्फल नहीं जाएगी। उन्हें यह मालूम ही न था कि किसी को नौकर की भांति कैसे रखें। एक बार भारत की जेल में उनके कई साथी कैदियों को उनकी सेवा टहल का काम सौंपा गया। एक आदमी उनके फल धोता या काटता, दूसरा बकरियों को धोता, तीसरा उनके निजी नौकर की तरह काम करता और चौथा उनके पाखाने की सफ़ाई करता था। एक ब्राह्मण कैदी उनके बर्तन धोता था और दो गोरे यूरोपियन प्रतिदिन उनकी चारपाई बाहर निकालते थे। गांधी ने देखा कि इंग्लैंड में ऊँचे घरानों में घरेलू नौकरों को परिवार का आदमी माना जाता था। एक बार एक अंग्रेज़ के घर से विदा लेते समय उन्हें यह देखकर खुशी हुई कि घरेलू नौकरों को उनसे परिचय नौकरों की तरह नहीं, बल्कि परिवार के सदस्य के समान कराया गया। एक बार एक भारतीय सज्जन के वहाँ काफ़ी दिनों तक ठहरने के बाद गांधी जब चलने लगे, तब उस घर के नौकरों से उन्होंने विदा ली और कहा, मैं कभी किसी को अपना नौकर नहीं समझता, उसे भाई या बहन ही माना है और आप लोगों को भी मैं अपना भाई समझता हूँ। आपने मेरी जो सेवा की, उसका प्रतिदान देने की सामर्थ्य मुझमें नहीं है, लेकिन ईश्वर आपको इसका पूरा फल देंगे। तो देखिए कितना सुंदर पाठ है। गांधी जी के बारे में कितना अच्छा वर्णन है। गांधी जी की शख्सियत को शायद आप इससे अच्छी तरह जान पाए होंगे और यह पाठ उनके बारे में अनु बंदोपाध्याय जी ने लिखा है। अब अनु बंदोपाध्याय जी कौन थी देखिए 1917 में इनका जन्म हुआ और 2006 में अनु बंदोपाध्याय जी की मृत्यु हो गई। स्वतंत्रता आंदोलन के साथ साथ सामाजिक कामों में भी गांधी जी की अभिन्न सहयोगी रही। वो गांधी जी को इतने नज़दीक से जानती थी, इसीलिए उन्होंने उनके बारे में ये पाठ लिखा। उन्होंने collected works of Mahatma Gandhi के संपादन के अलावा कस्तूरबा ट्रस्ट के साथ भी काम किया। बहुरूप गांधी में लेखिका ने गांधी जी की दिनचर्या के उन कार्यों को रोचकता से लिखा है, जिन्हें गांधी जी करते थे। गांधी जी केवल राष्ट्रपिता और स्वाधीनता के निर्माता ही नहीं थे, उनके जीवन के हर प्रसंग से कुछ न कुछ सीखा, बहुत कुछ सीखा जा सकता है। ये था गांधी जी के बारे में निबंध। अब चलिए, अब जरा हम इसके अभ्यास कार्य पर आते हैं। पहला प्रश्न है निबंध से, आश्रम में कॉलेज के छात्रों से गांधी जी ने कौन सा काम करवाया और क्यों? बताइए, आश्रम में कॉलेज के छात्रों से क्या काम करवाया था?
गेहूँ बिनवाने का काम करवाया था, बिल्कुल सही। और क्यों करवाया था? क्योंकि वो जब वो लोग इंग्लिश बोल रहे थे और अपने आप को ज़्यादा महान दिखाने की कोशिश कर रहे थे तो शायद गांधी जी उनकी इस हरकत को भाप गए थे और वह उनको यह बताना चाहते थे कि कोई काम छोटा नहीं होता। इसीलिए उनको छात्र, उन्होंने छात्रों को बीनने को काम दिया। फिर दूसरा प्रश्न, आश्रम में गांधी कई ऐसे काम करते थे जिन्हें आमतौर पर नौकर चाकर करते हैं। पाठ से तीन ऐसे प्रसंगों को अपने शब्दों में लिखो जो इस बात का प्रमाण हो। ये तो बहुत आसान है। नौकर सब्ज़ी छीलते हैं, है ना? तो गांधी जी भी सब्ज़ी छीलते थे, कपड़े धोते थे, पानी भर कर लाते थे। तो बहुत सारे ऐसे प्रसंग आए हैं क्योंकि गांधी जी तो अपना सारा काम अपने आप ही करते थे और दूसरों की सेवा करने का भी उन्हें बहुत शौक था। तो आप इनमें से कोई भी तीन प्रसंग आसानी से छाट सकते हैं। फिर ये तीसरा, लंदन में भोज पर बुलाए जाने पर गांधी जी ने क्या किया? लंदन पर भोज पर बुलाए जाने पर गांधी जी ने क्या किया? वह वहाँ जाकर क्या करने लगे? खुद वहाँ पर जाकर काम करने लगे। अपने अपने भोज का खुद ही चुपचाप आए और उनके साथ मदद कराने लगे जितने भी रसोई जो वहाँ पर काम कर रहे थे। फिर है चौथा, गांधी जी ने श्रीमती पोलक के बच्चे का दूध कैसे छुड़वाया? श्रीमती पोलक के बच्चे को अपने साथ सुलाते थे, वो रात को एक बजे घर आते थे, तब भी वो आश्रम आते थे। वो श्रीमती पोलक के बच्चे को खुद अपने साथ सुलाते थे और अपनी चारपाई के पास पानी रख लेते थे ताकि उसे भूख लगे तो उसे पानी पिला सके, है ना? इस तरह दूध छुड़वाया था ना। फिर पांचवा, आश्रम में काम करने या करवाने का कौन सा तरीका गांधी जी अपनाते थे? इसे पाठ पढ़कर लिखो। काम करने या करवाने का कौन सा तरीका गांधी जी अपनाते थे? उन्हें साफ़ सफ़ाई पसंद थी। वह काम करवाने में बड़े स्ट्रिक्ट थे, बड़े अनुशासन में रहते थे और खुद भी काम सफ़ाई से करना पसंद करते थे, है ना? बाकी आप पाठ पढ़कर लिखिएगा। फिर है निबंध से आगे। पहला, गांधी जी इतना पैदल क्यों चलते थे? पैदल चलने के क्या लाभ है लिखो। क्यों इतना पैदल चलते थे? एक तो उस समय ज़्यादा वातावरण, वाता, यातायात की सुविधा नहीं थी और दूसरा पैदल चलने से हमारे शरीर का व्यायाम हो जाता है और हमारे हाथ, पैर, पूरे शरीर में खून का संचार अच्छा होता है है ना? और पैदल चलने के क्या क्या लाभ होते हैं लिखिए। और गांधी जी को भी चलना बहुत पसंद था।
फिर है दूसरा, अपने घर के किन्हीं दस कामों की सूची बनाकर लिखो और यह भी कि उन कामों को घर के कौन कौन से सदस्य अक्सर करते हैं। तुम तालिका की सहायता ले सकते हो। आप इस प्रकार बनाइए तालिका। काम, घर का सामान लाने का काम कौन करता है? पिताजी करते होंगे मोस्टली। पिताजी, मम्मी, भाई, बहन। घर की सफ़ाई करने का कार्य कौन करता है? मम्मी करती होंगी या पापा करते होंगे। बिस्तर रखना, खाना बनाना, कपड़े धोना, इन सब कामों पर टिक लगाइए। अब यह देखो कि कौन सबसे ज़्यादा काम करता है और कौन सबसे कम। कामों का बराबर बंटवारा हो सके, इसके लिए तुम क्या कर सकते हो? सोचकर कक्षा में बताओ कि बराबर काम बढ़ सके। बिल्कुल सही, आप बराबर काम सब में बांट सकते हो या छोटे बच्चों को छोटे काम, बड़े बच्चों को बड़े काम भी दे सकते हो, है ना? चलिए अब आते हैं अनुमान और कल्पना पर। पहला, गांधी जी ने अपने साथियों की ज़रूरत के मुताबिक हर काम कर देते थे, लेकिन उनका खुद का काम कोई और करे ये उन्हें पसंद नहीं था। क्यों? क्योंकि वो बड़े स्वाभिमानी थे और वह स्वयं अपना काम करना पसंद करते थे। क्यों? सोचो और अपनी कक्षा में सुनाओ। दूसरा, नौकरों को हमें वेतन भोगी मजदूर नहीं, अपने भाई के समान मानना चाहिए। इसमें कुछ कठिनाई हो सकती है, फिर भी हमारी कोशिश सर्वथा निष्फल नहीं जाएगी। गांधी जी ऐसा क्यों कहते होंगे? तर्क के साथ समझाओ। अब देखिए गांधी जी ने क्यों कहा कि नौकर, नौकरों को हमें हमें सैलरी खाने वाला या वेतन भोगी सैलरी पे करने वाला मजदूर नहीं समझना चाहिए, बल्कि अपने भाई के समान समझना चाहिए। पर जब हम कई बार नौकर को भाई के समान समझ लेते हैं तो कई बार नौकर विश्वासघात भी कर देते हैं, चोरी भी कर देते हैं। तो इसीलिए गांधी जी ने कहा है कि इससे कभी कुछ कठिनाइयाँ हो सकती हैं, लेकिन कभी ये कोशिश निष्फल साबित नहीं होगी, मतलब इसके अच्छे ही परिणाम होंगे। फिर है अगला तीसरा, गांधी जी की कही लिखी बातें लगभग सौ से अधिक किताबों में दर्ज है। घर के काम, बीमारों की सेवा, आगंतुकों से बातचीत आदि ढेरों काम करने के बाद गांधी जी को लिखने का समय कब मिलता होगा? गांधी जी का एक दिन कैसे गुजरता होगा? इस पर अपनी कल्पना में लिखो। पाठ में बताया गया है कि गांधी जी और उनके साथी आश्रम में रहते थे। घर और स्कूल के छात्रावास से गांधी जी का आश्रम किस तरह अलग था, कुछ वाक्यों में लिखिए। फिर है पांचवा, ऐसे कामों की सूची बनाओ जिन्हें तुम हर रोज खुद कर सकते हो। फिर देखिए भाषा की बात। पहला, पिसाई संज्ञा है। पीसना शब्द से ना निकाल देने पर पीस धातु रह जाती है। पीस धातु में आई प्रत्यय जोड़ने पर पिसाई शब्द बनता है। किसी किसी क्रिया में प्रत्यय जोड़कर उसे संज्ञा बनाने के बाद उसके रूप में बदलाव आ जाता है, जैसे ढोना से ढुलाई।
बोना से बुआई। मूल शब्द के अंत में जुड़कर नए शब्द बनाने वाले शब्दांश को प्रत्यय कहते हैं। जैसे ढोना से ढुलाई हुआ, बोना से बुआई हुआ, रोपाई से। अब आपको क्रिया बतानी है। रोपाई संज्ञा है, किससे बना है? रोपना। सिंचाई, सींचना। कताई, काटना। कटाई, कटान, कटाना। सिलाई, सिलना या सिलाना। रंगाई, रंगाना। फिर देखिए ख प्रश्न, हर काम धंधे के क्षेत्र की अपनी कुछ अलग भाषा और शब्द भंडार भी होते हैं। पिछले पृष्ठ पर लिखे शब्दों का शब्द दो अलग अलग कामों में है, कामों से है। पहचानने पर दिए गए शब्दों के संबंध किन किन कामों से हैं, ठीक है। फिर है दूसरे का काम। तुमने कपड़ों को सिलते हुए देखा होगा। नीचे इस काम से जुड़े कुछ शब्द दिए गए हैं। आसपास के बड़ों से बड़ों या दर्जी के इन शब्दों के बारे में पूछने पर पूछो और इन शब्दों को कुछ वाक्य में समझाओ। आप अपने आसपास कोई टेलर हो उससे पूछी तुरपाई क्या होती है, बखिया क्या होती है, बखिया कच्चा बखिया क्या होता है, कच्ची सिलाई क्या होती है, चोर सिलाई क्या होती है। फिर है खा। नीचे लिखे गए शब्द पाठ में से लिए गए हैं, इन्हें पाठ में खोज कर बताओ कि स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग। कालिक, भराई, चक्की, रोशनी, सेवा, पतीला। अब आपको बताने हैं ये स्त्रीलिंग शब्द है या पुल्लिंग। फिर है आबिद की चुटकी। पापा, टेलीफोन के ये तार इतने ऊंचे क्यों लगाए गए हैं? आबिद कहता है अपने पापा से, इतना भी नहीं जानते, उसके पापा बोल रहे हैं। फिर बच्चा कहता है, दो लोग नीचे लिखे शब्द के पाठ से लिए गए हैं, इन्हें पाठ में खोज कर बताओ। ये तो हमारा हो चुका है। अब है आबिद की चुटकी। जरा देखते हैं, ये आपका चुटकुला टाइप है। पापा, टेलीफोन के तार इतने ऊंचे क्यों लगाए जाते हैं? पापा बोलते हैं, इतना भी नहीं जानते। फिर दूसरा बोलता है, बच्चा बोलता है, इतना भी नहीं जानते। फिर बेटा बोलता है, फिर पिताजी बताते हैं, दो लोग फ़ोन पर बतिया रहे हों तब कोई और सुन ना ले, इसलिए तार लगाए जाते हैं, तार इतने ऊँचे लगाए जाते हैं। तो अच्छा था ना आबिद की चुटकी। चलिए, ये था आपका पाठ नौकर और इसका अभ्यास कार्य।